जैहीं दोस्तों, कैसे हो आप सब, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है गोर्जियस धाकर फिजिक्स प्रोग्राम में आज का ये शांदर कंसेप्ट आपको 12th डिप्लोमा और हर कंपेटिशन एकजाम में आपका माग दसन करेगा शात्यों, टुड़े वी स्टडी दे एप्लिकेशन अप गोर्ज थोर्म अप अलेक्रोस्टेटिक अब तक मैंने आपको गोर्ज थोर्म अलेक्रोस्टेटिक की चार एप्लिकेशन बता चुगा हूँ वे वा स्टडीट फोर एप्लिकेशन अप गोर्ज थोर्म अलेक्रोस्टेटिक तिल 1. Expression for electric pin intensity due to point charge 2. Expression for electric pin intensity due to hollow sphere 3. Expression for electric pin intensity due to solid sphere 4. Expression for electric pin intensity due to straight conductor carrying charge और continuous charge distribution और आज हम करवाने जारें आपको fifth application that is expression for electric intensity due to single thin infinite plane seat of charge शात्यों आपने हमारे previous lecture को ध्यान से सुना होगा सबसे पहली मैंने आपको गोज थोरोप electrostatic क्या है और इसे सिद्ध करके बताया है शात्यों, according to this theorem, the surface integration of electric intensity over the closed path is equal to one by afterno times the total charge project in the closed path शात्यों, जब भी हम कोई भी application गोश्थ्थरम की करते हैं, हमें दो बातों का ध्यान रखना होता है पहला हमें Gaussian surface का चुनाव करना होता है और दूसरा, electric intensity और area vector के बीच का angle जानना होता है तो चलिए, समझते हैं, expression for electric intensity due to single thin, infinite, plain, sheet of charge शात्यों, यह एक, infinite, plain, sheet of charge है Consider, this is a thin, infinite, plain, sheet of charge on which positive charge is distributed continuously over its surface सात्यों मैंने एक single, thin, infinite, plain, sheet of charge दिया है single माने तो एक, thin माने तो पतला, infinite माने बहुत ज्यादा दुरी तक plain, sheet of charge, charge इस पर distribute है तो सात्यों हमारे पास एक, पत्री सी, plain, sheet है जिस पर positive charge distributed है clear अब इसके लिए हमें सरप्रथम, Gaussian surface का चुनाव करना होगा Gaussian surface आप सभी को याद है Gaussian surface is the surface at every point of which the electric fin test is same Gaussian surface वो surface है जिसके पत्रीक प्वाइंट पर एलेक्ट्रीक इंटेंस्टी की वेलू सेम है तो बताइए ऐसा कौन सा सरप्रेस होगा तो अगर इसके सरप्रेस की बात करें तो लेप साइड में और राइट साइड में यह एलेक्ट्रीक फिल उपन करेंगा पक्की बात है ना अरे प्लेन सीटा दोस्तों प्लेन सीटा तो लेप्ट में और राइट में इसका एलेक्ट्रीक फिल्ड जादा होगा इसी लिए जिसके लिए जो गोशियल सरपेस बनेगा इस से लिए जो आकरती है उसके माध्याम से लेप्ट में और राइट में एलेक्ट्रीक फिल्ड को आसानी से अज्यूम किया जा सकता है तो हमने प्लेन सीट अब चार्ज के लिए सबसे पहले बोशन सर्पेस बनाया यह बोशन सर्पेस कैसा होगा से रिकल इन सी कि अब आम यहां पर समूल से एडिया ले लिया और यहां पर स्मूल बता nickel कि अगल लेते हैं दो यहां यहां पर जो कि यहां व्यायचलों पर और लिए जब जो लूल से खिड़ांत क्लशाOOOO ले निया एक्तर द्राले नॉर्मल टौदाग भिवन दो सर्फेश तो सांद कि अगर यहां पर उन्हें पर इस एएडिया पोजिटीव चाज ने दा तो पॉस्टिव पॉस्टिव क्या करेगा बोलो लाइट चार्ज रिपर इच अधर तो पोजिटीव चार्ज भी डिपर ग करेंगा तो एलेक्टिक की डिरेक्शन क्या होगी लेप्ट बढ़ करेंगा इसलिए यह भी आपका राइट बढ़ हो जाएगा करिया इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर नॉर्मल है मतलब फर्स्ट रिजन के लिए यह सेंग डायरेक्शन में है शेक्टिड रिजन के लिए भी यह डिये डायरेक्शन में है कडियर कोई कन्फ्यूजर कोई दिकत और आप देख सकते हैं कि इस प्लेन सीट अप चार्ज की वज़ासे लेप्ट और राइट में ही अस्ट्रोंग एलेक्ट्रिक फिल्ड उत्पन होगा कन्फर्मन करियर चलिये अब इसके लिए हम ऐलेक्ट्रिक फिल्ट टेशन निकालते हैं अकोर्डिंट्ट्टू गोस् थेोर्म उफ एलेक्ट्रों स्टेटिक आप सभी को याद है अकोर्डिंट्टू गोस्थेोर्म उफ rapid टेशन खेंख डेंध देच शेरफित integration of electric fin t over the closed path is equal to q upon epsilon node. Clear? According to this theorem, surface integration of electric fin t over the closed path is equal to q by epsilon node. So, सबसे पाहिना मने लफने लफने साइड अगरिया. So, according to left hand side, e dot ds can be written as left hand मने first portion e ds and second portion e ds first portion e ds और second portion e ds curve portion का electric flux 0 होगा. क्यों अगर आपने यहां को यह ले ले लिया? area vector ले लिया. तो on that condition e और ds के बीच का एंगल कितना होगा? 90 degree और यह तो आप भली बात ही जानते हैं कि यदि दो वेक्टर एक दुसरे के perpendicular हो तो उनका dot product 0 होता है. कलियर ना? second portion का electric function जो आपके श्रक्रिक हो है. अब पहले first portion का देखते हैं अगर दो वेक्टर के बीच में dot product हो तो क्या आता है बोलो cost theta a dot b is a b cost theta similarly second portion के लिए भी यही होगा e ds cos theta right अब इधर देखिए इन दोनों के बीच का इंगर कितना है 0 दिगी उन दोनों के बीच का इंगर कितना है 0 दिगी तो यहां theta 0 हो गया इसलिए left hand side becomes क्या बन जाएगा first portion e ds cos 0 plus में second portion e ds cos 0 और cos 0 के बालू कितनी होती है दोस्तो 1 तो 1 into something something similarly one into something something right कोई कर्प्यों जाल बहुत ही सीपल है यार इदो डिये सम्ने दो भागों में डिवाइड कर दिया first portion second portion क्योंकि बीच का तो 0 हो हिया था तो first portion का इस प्रस में second portion का इस डोट पोड़क्ट हो तो post it आजाता है दिस और के बीच में dot product है तो याँ आँ स्वाइड आ गया दोनों सेंवरेक्षण में हैं में सेमरेक्षण में होते हैं जीरो दिवर होता है यहाँ जीरो यहां वी पौष जीरो जीरो कितनी होती है वान वान ही something something कोई कोई समस्या अगर हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखे बता सकते हो तो गोशन सर्फिस के लिए हर पॉइंट पे लेक्टिक फिटनेश्टिक वैलू सेम होती है क्योंकि हर एक उसर पे लेक्टिक फिर की स्वेलू सेम होती है यह आप टेकन आप साइड इंटु डिएस सिमिलल्डी यहां भी बाहर निकल जाएगा डिएस और आपने मान दिया कि उसका एरिया है वो कितना है एस टोटर एरिया ही एस अपका एस इस दा टोटर एरिया तो यह पर इस इस प्लस यह जगा तो इस लेटेंड साइड आपका इस लेटेंड साइड आ जाएगा तूई एस अब राइट हैं की बात करेंगे हुए कि नो यहां स हैंवे जब चर्चा की जा रही है ओसे चार्ज तीन इन्पाइन ऐ', सिटे के सर्फिस पर डिस्ट्रीब्यूट किया गया रही या ठथे तीन तरह में आपको लिनियर ऍाज डिस्ट्रिबीशन सर्फेश चार्ज डिस्ट्रिःट्रिबिूशन और बेलन 5 करद लेंगे और आदर तो सर्फेस में सर्फेश घ已经 को wa te officers कि स्ट्रेट किसमने मांपीदाती है surface charge density की रोकाने तो surface charge density हो गया आपका charge upon area. surface charge density is equal to charge upon area. then q is equal to sigma into s. surface charge density is equal to charge upon area तो charge आगया sigma into s. confirm इसे 1 मान दिजिया और इसे 2 मान दिजिया. राइट, देन अकोर्डिंग टो गोस्थर्म क्या हो जाएगा, E dot ds is equal to cube epsilon note है न, तो E dot ds की बें लुक्या आईगे माल पास, 2es पका, और q की बें लुक्या है, sigma s upon epsilon note, s जाइस कैंसल हो गया, तो 2e equal to sigma upon epsilon note, तो E की value आगाई, sigma upon 2 epsilon note, तो दिस आग गोर्जियास, फैंटास्टिक, जैवद, एस्प्रेशन पोर एलेक्टिक, पेंटेश्टिक, जूस्टो, सिंगर, थीन, इन, पाइनाइट, प्लेंट, सिट अप चार्ज, हैना विर्कुला साथ, मुझे विश्वास है कि आपको ये शान्द एक्ष्प्रेशन समझ में आ गया होगा, एक बार summarize कर देते हैं, ताकि आपको और आशालेशे समझ में आ जाई, देखे, सिंगर लाइन में, E dot ds is equal to a, Q by epsilon note, अक्की बात, और E dot ds निकाला, आपने वो फर्स्ट पोर्शन के लिए, प्रस में सेकंड पोर्शन के लिए, फर्स्ट पोर्शन के लिए क्या है, E ds क्योंकि एंगल 0 था, सेकंड क्या भी E ds, क्योंकि यहां भी एंगल 0 है, अक्की बात, Cookie 2 a 4 के आरेक्टिक्ट इंसटी सेमगेको टेकनाउट साइडाइस हूए थे क tehdग एक आप्साइवारा इंदा किवेनदोर सांट यह तो छे एक किव्ट पोगए मधा इल सेकिंडन कुछ से एस क९ह क्या क्या कुछ सब्सक्राइब von सब्सक्राइब एप्सला नोट एस टुएस एंसर हो गया तो एक वेलू गया जाएगी सिग्मा आपॉन टू एप्सला नोट तो दिला फैंटास्टिक जवादस्ट एक्सप्रेशन पो एलेक्स्टिक फेंटास्टिक दूट्टो सिंगल थीन इन फानेट प्लेंट सिट पांच एप्लिकेशन गोश्थ्थरम की बता दी गई एक और धाकड एप्लिकेशन है जो हम आपके साथ सेयर करेंगे मुझे श्वास है कि आपको बड़े ही धाकड तरीके से हम रेगुलर स्टड़ी के द्वारा आपका ग्यार वर्धन कर रहे हैं उसमें आप बर्चरकर हि प्रिद बनाता है यह समय अपने आपको मजबूत बनाने का है इनोवेटिव आइडिया के शाथ अपने अंदर एक ऐसी क्रिएटिविटी उत्पन करने का है कि हम अपने आपको चाहे कितनी ही मुसीबत का समय आ जाए अपने आपको पैरों पे खड़ा रख सकें शातियों आप शबी शन्म यही कहेंगे कि जब पूरा दुनिया इस कोरोना विवारी से टरस्त है तो आईए अपने अंदर एक कॉंफिडेंश के दीपक के माध्यम से एक कॉंफिडेंश के शाथ हिंमत और जोश के साथ हिंमत और धेरे के साथ अपने आपको एजुकेशन से ऐसे जो एक इंसान जो शांदा तरीके से अपने लक्षे के प्रत्य गरसर होता है वह कभी भी पीछे नहीं आड़ता है याद रखिए जो अपने गोल को निश्चित करके केवल अपने गोल पर ध्यान देगा अपने लक्षे पर ध्यान देगा और लक्सक के लिए प्रियासरत रहेगा, वो जीवन में अवस्य सखलोगा, तीस्ती उमीद के साथ कि आप ऐसे हंसते रहेंगे, मुस्कुराते रहेंगे, और हमारे द्वारा पढ़ाएंगे, नोलेज को अपने हर्दे में अस्तित करते रहेंगे, हर्दे के अंदर धारन करते रहेंगे फिर मिलेंगे और शांदर ने कंसप्ट के साथ सेम टाइम सेम जगा जय हैं जय भारत